मंगल ग्रह को उत्साह, पराक्रम का कारक ग्रह माना गया है। मंगल जिस भी जातक की कुंडली में शुभ अवस्था में विराजमान होते हैं, वह जातक अत्यंत साहसी और पराक्रमी होता है। अपने किसी भी कार्य को आसानी से सफल बनाने का साहस रखता है। किसी भी जातक की कुंडली में मंगल की शुभ स्थिति में विराजमान होना अत्यधिक आवश्यक होता है। मंगल जब भी किसी राशि में गोचर करते हैं तो उसका सीधा सीधा प्रभाव हमारे जीवन पर दिखाई देता है। मंगल की चाहे मार्गी अवस्था हो या वक्री अवस्था हो, वह व्यक्ति के जीवन को सीधे रूप से प्रभावित करते हैं। आने वाले 30 अक्टूबर 2022 को शाम को छह बजकर उन्नीस मिनट पर मंगल मिथुन राशि में वक्री गति शुरू कर देंगे। उसके बाद यह 13 नवंबर 2022 को यह पुनः से मार्गी गति में आ जाएंगे, यानी कि यह समयावधि बहुत थोड़ी है, लेकिन इसमें हर किसी राशि के जातकों के जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव दिखाई देगा। मंगल ग्रह हमारे शरीर में अग्नि तत्वों का निर्धारण करता है और उन्हें नियंत्रित करता है। मंगल ग्रह को उग्र ग्रह माना गया है। इसे जीवन शक्ति, शारीरिक ऊर्जा, सहन शक्ति, समर्पण, इच्छा शक्ति, कुछ करने की प्रेरणा और किसी भी कार्य को पूर्ण ऊर्जा के साथ करने की क्षमता मंगल ग्रह ही हमें देते हैं। कुंडली में मंगल ग्रह के प्रभाव से व्यक्ति साहसी, आवेगी और सीधे आगे बढ़ना पसंद करता है। मंगल ग्रह को भूमि, वास्तविक अवस्था, प्रौद्योगिकी और इंजीनियरिंग का भी कारक ग्रह माना गया है। जो भी जातक नौकरी में रक्षा क्षेत्र से संबंधित तैयारी कर रहे हैं, चाहे वह पुलिस, सेना या किसी भी प्रकार का रक्षा क्षेत्र हो, उसके लिए भी कुंडली में मंगल की शुभ अवस्था में विराजमान होना अत्यधिक आवश्यक होता है। मंगल का शाब्दिक अर्थ है शुभ, यानी कि मंगल अगर हमारी कुंडली में शुभ अवस्था में विराजमान है तो यह हमारे जीवन में शुभ कार्यों को बढ़ाते हैं। मंगल की स्वामित्व वाली दो राशियां हैं, जिसमें से मेष राशि और वृश्चिक राशि को मंगल की अधिपति राशि माना गया है। ग्रहों में भी मंगल को सेनापति का दर्जा प्राप्त है। तो किसी भी जातक की कुंडली में मंगल की शुभ अवस्था व्यक्ति को अनेक प्रकार के लाभ देती है। अब जो मंगल की वक्री गति होने जा रही है, यानी कि इनकी चाल में परिवर्तन होने जा रहा है, तो कहीं ना कहीं यह हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव छोड़ेंगे। तो यह प्रभाव हमारी बारह राशियों के लिए किस प्रकार का होगा, आज की वीडियो में हम प्रथम की छह राशियों के बारे में चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और साथ ही मैं इस वीडियो में इन दिनों के अवधि में आपको क्या उपाय करने चाहिए इस बारे में भी विस्तार पूर्वक चर्चा करूंगा। तो आप वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो भी नए व्यूअर्स चैनल पर हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सर्वप्रथम हम बात करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के लिए मंगल तृतीय भाव पर वक्री गति शुरू करने वाले हैं।
यह वक्री अवस्था आपकी वाणी को आक्रामक बना सकता है, जिसके कारण आप किसी प्रकार के झगड़ों में पड़ सकते हैं। इसलिए इस समय अवधि के दौरान आपको अपनी ऊर्जा पर नियंत्रण रखना अत्यधिक आवश्यक होगा। अगर आप यह नहीं कर सकते तो आप खुद को किसी मुसीबत में डाल सकते हैं। लोगों के बीच विवाद में शामिल होने से बचें। इस समय अवधि में आपको व्यापार में और अपने कार्य क्षेत्र में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि आपको इस समय अवधि के दौरान भाग्य का साथ मिलेगा, परंतु काम का दबाव आपके मानसिक तनाव को बढ़ा सकता है। आप अपने प्रयासों के दम पर इस समय अवधि में अच्छा धन अर्जित कर पाएंगे। दाम्पत्य जीवन में भी आपकी वाणी के कारण आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए मंगल दूसरे भाव पर वक्री होने जा रहे हैं। इस समय अवधि में आपकी वाणी में स्पष्टता और कठोरता देखने को मिलेगी। आपका इस समय अवधि में मुंह पर स्वभाव रहेगा, जिसके कारण पारिवारिक मामलों में झगड़े हो सकते हैं। यदि आपका कोई मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा है संपत्ति से संबंधित, तो उसमें अभी कुछ देरी हो सकती है। प्रेम जीवन के लिए यह समय अच्छा नहीं कहा जा सकता। आपका स्वभाव इस समय अवधि में उग्र रहेगा। हालांकि आपको यात्राओं पर जाने का मौका मिल सकता है। यह वक्री अवस्था आपके खर्चों में भी वृद्धि लेकर आएगी। विदेश से जुड़े हुए जातकों को धन लाभ होने की प्रबल संभावना बन रही है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों में कार्य कर रहे जातकों को और विदेशी व्यापार से जुड़े हुए जातकों को भी यह वक्री अवस्था फायदा देने वाली है। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए प्रतिदिन सुंदर कांड का पाठ करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए मंगल की वक्री अवस्था आपके लग्न भाव पर होगी। लग्न भाव को व्यक्ति का शरीर माना जाता है, इसलिए आपको इस समय अवधि के दौरान अपने स्वास्थ्य पर विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि एक छोटी सी गलती आपको परेशानी में डाल सकती है। सड़क पर वाहन चलाते वक्त आपको सावधानी बरतनी होगी, साथ ही अपने क्रोध और अहंकार पर नियंत्रण रखना होगा। आक्रामक स्वभाव आपके रिश्तों में विवाद की स्थिति को जन्म दे सकता है। इसका सीधा प्रभाव आपके वैवाहिक जीवन में पड़ने वाला है। साथ ही आपको अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य के प्रति भी इस समय अवधि में सचेत रहना होगा। अगर आप इस समय अवधि में किसी प्रकार की यात्रा की योजना बना रहे हैं तो आपको कुछ समय अवधि के लिए उस यात्रा को स्थगित करना ही उचित होगा। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए मंगलवार के दिन गुड़ का दान करें। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए मंगल की वक्री अवस्था आपके द्वादश भाव पर होगी। द्वादश भाव को व्यय, हानि और विदेश का भाव माना जाता है। जो जातक विदेशी व्यापार से जुड़ा है, मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्य कर रहा है या आयात निर्यात के व्यापार से जुड़ा हुआ है, उनके लिए यह गोचर बेहद शुभ साबित होगा। उन्हें इस समय अवधि में लाभ की प्राप्ति होगी। हालांकि मंगल का यह गोचर आपके खर्चों में भी वृद्धि लेकर आने वाला है।
इस समय अवधि में आपके बिजली से संबंधित उपकरण खराब हो सकते हैं। साथ ही आपको मंगल की वक्री अवस्था के दौरान अपने स्वास्थ्य पर विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता होगी, क्योंकि इस समय अवधि में आपके स्वास्थ्य पर मंगल की वक्री अवस्था का सबसे अधिक प्रभाव पड़ने जा रहा है। कोर्ट कचहरी में चल रहा मामला इस समय अवधि में अभी रुकने वाला है। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे जातकों के लिए भी यह गोचर थोड़ा विलंब की स्थिति बनाने जा रहा है। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए प्रतिदिन बजरंग बाण का पाठ करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए मंगल एकादश भाव पर वक्री होंगे। यह वक्री अवस्था आपके लिए धन लाभ के योग बनाने जा रहा है। आप अलग अलग माध्यमों से धन अर्जित करने में सफल रहेंगे। इस वक्री अवस्था के दौरान आप कोई घर या वाहन खरीद सकते हैं। यह वक्री अवस्था आपके साहस में अपार वृद्धि लेकर आएगा और आपका पराक्रम भी बढ़ने वाला है। हालांकि आपको अति आत्मविश्वासी होने से बचना होगा। आपको इस समय अवधि में जीवन में कई सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे। विद्यार्थी जातकों को शिक्षा क्षेत्र में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। आपके दाम्पत्य जीवन में भी परेशानियां आ सकती हैं, क्योंकि इस समय अवधि में आपकी वाणी में उग्रता देखने को मिलेगी। परिवार के साथ भी आपसी संबंध खराब हो सकते हैं। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए ओम भौम भौमाय नमः मंत्र का प्रतिदिन 108 बार जाप करें। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए मंगल दसम भाव पर वक्री गति शुरू करेंगे। दसम भाव को कर्म का भाव माना जाता है। दसम भाव पर मंगल का वक्री होना काम के प्रति आपकी प्रतिबद्धता को बढ़ाने में मदद करने वाला है। हालांकि आपके ऊपर काम का दबाव भी बढ़ेगा। आपको कार्य के प्रति अधिक समय और अधिक प्रयास करने की आवश्यकता होगी। यह वक्री अवस्था आपके माता के स्वास्थ्य को खराब कर सकता है। उनके साथ आपके संबंध भी खराब हो सकते हैं। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे जातकों के लिए सफलता के योग बनने जा रहे हैं। इस वक्री अवस्था को शुभ करने के लिए मंगल के बीज मंत्रों का नित्य 108 बार जाप करें। तो यह था मंगल का मिथुन राशि में वक्री गति शुरू करना, जिससे हमारी प्रथम की छह राशियां प्रभावित होने जा रही हैं। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी जरूर लिखें। धन्यवाद।